आपके पास वो पुराना Voter ID card है और आप उसे नया Voter ID card में बनाना चाहते हैं, या फिर आपका Voter ID card गुम हो गया है और आप अपने Voter ID card को दोबारा से डाउनलोड करना चाहते हैं तो कैसे डाउनलोड करेंगे, आज के इस वीडियो में पूरी जानकारी देने वाला हूं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है इमरान, आप देख रहे हैं Digital Samadhan चैनल। इसी प्रकार की वीडियोस देखना पसंद है तो चैनल को भी सब्सक्राइब एवं फॉलो जरूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर आ जाना है। यहाँ पर आप किसी का भी नया Voter ID card अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद अगर यदि व्यक्ति एनआरआई है, Voter ID card के लिए अप्लाई करना चाहता है तो फॉर्म सिक्स ए के लिए अप्लाई करेंगे। अगर वोटर आईडी से नाम डिलीट करना है तो उसके लिए फॉर्म सेवन का इस्तेमाल करेंगे। और अगर यदि Voter ID card में किसी भी प्रकार का सुधार है या फिर नाम या फिर मोबाइल नंबर कुछ भी सुधार करना चाहते हैं तो फॉर्म एट का चयन करेंगे। आप नया Voter ID card कैसे बना सकते हैं और सुधार कैसे कर सकते हैं, इसके ऊपर मैंने प्रॉपर पहले वीडियो बना दिया है। लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा, चैनल पर भी जाकर के देख सकते हैं। इस वीडियो में हम बताने वाले हैं अगर आपका Voter ID card पहले से ही बना हुआ है तो आप उसे डाउनलोड कैसे करेंगे, या पुराना Voter ID card है और आप उसे नया Voter ID card में डाउनलोड करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। उसके लिए आपको सबसे पहले साइन अप पर क्लिक करना होगा। जब आप साइन अप पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जिसका भी Voter ID card है उसका मोबाइल नंबर दर्ज करना होगा, या फैमिली में से किसी का भी मोबाइल नंबर दे सकते हैं। कैप्चर कोड बॉक्स में फिल करके कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। मोबाइल पर ओटीपी लेकर अपना पासवर्ड बनाकर आईडी क्रिएट कर लेंगे। इसके बाद ऊपर लॉगिन पर क्लिक करेंगे। मोबाइल नंबर जो आपने आईडी बनाया है मोबाइल नंबर दर्ज करेंगे। जो पासवर्ड आपने बनाया है पासवर्ड नीचे दर्ज करेंगे। कैप्चर कोड को नीचे बॉक्स में फिल करके रिसेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। मोबाइल पर प्राप्त ओटीपी को बॉक्स में दर्ज करके वेरीफाई एंड लॉगिन पर क्लिक करेंगे। Voter ID card download करना चाहते हैं तो ई पिक डाउनलोड पर आप क्लिक करेंगे। अब आप जिस Voter ID card को नया Voter ID card में डाउनलोड करना चाहते हैं उसका Voter ID card नंबर आपको ऊपर बॉक्स में दर्ज करना है। स्टेट का चयन करके सर्च पर क्लिक करना है। अब नीचे वोटर की सारी जानकारी आ जाएगी। नीचे वहीं पे आप देखेंगे सेंड ओटीपी का विकल्प नजर आएगा। सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो जो भी मोबाइल नंबर उनके वोटर आईडी से लिंक है नीचे चार अंक शो हो रहे हैं, इसी मोबाइल नंबर पर ओटीपी पहुंचाया जाएगा। अगर यदि यह मोबाइल बंद है या किसी कारण से यह आपका मोबाइल नंबर नहीं है, गलत है, तो आप इसे करेक्शन करके आप अपने अभी वाले मोबाइल नंबर पर ओटीपी ले सकते हैं। अगर नंबर सही है तो सेंड ओटीपी पर क्लिक करके ओटीपी प्राप्त करके और इसे यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। मोबाइल नंबर अगर सुधार करना चाहते हैं होम पर आएंगे, यहाँ पर फॉर्म एट पर आप क्लिक करेंगे, अदर पर सिलेक्ट करेंगे और आप अपना Voter ID card जो डाउनलोड करना चाहते हैं उसे यहाँ पर दर्ज कर देंगे और सबमिट पर क्लिक कर देंगे। वोटर की जानकारी यहाँ शो हो जाएगी। आपको नीचे ओके पर क्लिक करना है। यहाँ पर सेकंड विकल्प करेक्शन पर आपको क्लिक करके ओके पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। अब आप यहाँ पर सबसे पहले आधार पर क्लिक करेंगे और आवेदक का आधार कार्ड नंबर यहाँ दर्ज कर देंगे। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। नीचे आएंगे, मोबाइल नंबर आप सुधार करना चाहते हैं, यहाँ पर मोबाइल पर टिक करेंगे, मोबाइल नंबर दर्ज करेंगे, सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। मोबाइल पर ओटीपी पहुंचाया गया है, ओटीपी को इस बॉक्स में दर्ज करके वेरीफाई पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर प्लेस का नाम दर्ज कर देंगे। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, इस कैप्चर कोड को इस बॉक्स में दर्ज करेंगे, प्रीव्यू एंड सबमिट पर क्लिक करेंगे। आपके सामने फॉर्म नजर आ रहा है, सबमिट पर क्लिक करेंगे, यस पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर चेंज हो चुका है। आप एक्नॉलेजमेंट नंबर यहाँ से नोट कर सकते हैं या फिर एक्नॉलेजमेंट नंबर डाउनलोड भी कर सकते हैं, इसका प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं। अब हमने यहाँ पर अपने Voter ID card में मोबाइल नंबर अपडेट कर लिया है। अब दोबारा से हम वही प्रक्रिया करेंगे, ई पिक डाउनलोड पर क्लिक करेंगे। ई पिक पर क्लिक करके अपना Voter ID card नंबर दर्ज करेंगे जिसे डाउनलोड करना चाहते हैं। स्टेट का चयन करेंगे, सर्च पर क्लिक करेंगे। वोटर की सारी जानकारी आ गई है। अब यहाँ पर देखेंगे हमारा मोबाइल नंबर अब चेंज हो चुका है। अब हम इसी मोबाइल नंबर पर सेंड ओटीपी पर क्लिक करके इसी नंबर पर हम अपना ओटीपी प्राप्त कर लेंगे। मोबाइल पर प्राप्त ओटीपी को इस बॉक्स में दर्ज करके वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। ओटीपी को बॉक्स में दर्ज करके वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। नीचे आपको डाउनलोड ई पिक का विकल्प नजर आ जाएगा। आप डाउनलोड पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपका Voter ID card download हो चुका है। डाउनलोड फोल्डर पर भी जहाँ भी डाउनलोड हुआ है आप इसे ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर देखेंगे न्यू Voter ID card अब आपका यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। आप इसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं या इसे पीवीसी कार्ड में प्रिंट करा सकते हैं। इस प्रकार से आप अपने पुराने Voter ID card को नए Voter ID card में बना सकते हैं या फिर उसे डाउनलोड कर सकते हैं। होप की जानकारी पसंद आई होगी। इसी प्रकार की अन्य और जानकारी के लिए चैनल पर और भी वीडियोस हैं, वह देखना ना भूलें। चैनल को भी सब्सक्राइब एवं फॉलो जरूर करें। मिलते हैं अगली वीडियोस में। जय हिंद, वंदे मातरम।